जय हिंद दोस्तों, मैं प्रिंस आपका अपने YouTube channel H M coaching classes में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। तो कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे, अपनी पढ़ाई को बेहतर ढंग से कर रहे होंगे, अपने सपनों को साकार करने में लगे हुए होंगे और अपने परिवार का, अपने माता-पिता का अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। तो जैसा कि आपको पता है, अभी तक इस चैनल में सिर्फ मैथ की क्लास चलती थी जो कि दीपक सर द्वारा ली जाती थी, ठीक है। तो आज से मैं आपको जीके पढ़ाने वाला हूँ, जो कि आपको पता है कि जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है, वनडे एग्ज़ाम है, उसके लिए सिर्फ मैथ ज़रूरी नहीं है, आपका जीएस, हिंदी, रीजनिंग भी आपका ज़रूरी है। तो अभी आपकी मैथ पूरी हुई है, अब ये जीके चलेगी यहाँ पे। थोड़े दिन बाद मैं रीजनिंग की भी आपको उपलब्धि कराऊंगा और उसके बाद हिंदी की भी, ठीक है। और धीरे-धीरे इसमें ग्रामर, इंग्लिश ग्रामर भी चलेगी। तो आप टेंशन ना लें, बिल्कुल भी आप इससे दूर ना भागें, आपकी तैयारी पूरी होगी। धीरे-धीरे हम सब चीज़ें आपके लिए उपलब्ध करवाते रहेंगे, ठीक है। तो हमारा से टॉपिक चलेगा आधुनिक भारत का इतिहास। मैं आपको इसी तरह से जो मेन मेन आपके टॉपिक हैं, जैसे आपके प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन मैंने देखे हैं, उसी हिसाब से मैं आपको एकदम चुनिंदा टॉपिक आपको बताऊंगा, जो कि आपको पढ़ने में भी एकदम बिल्कुल अच्छे से सरल में रहेगा और आपकी नोट्स जो है शॉर्ट तरीके से बताऊंगा बनाने के लिए। और दूसरी बात, आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं लेनी है कि मुझे ये समझ में, मैं ऐसा कोई उम्मीद करूंगा, ऐसी मैं कोई टॉपिक आपका कोई फैक्ट नहीं छोड़ूंगा जो मैं आपको ना समझा सकूं, ठीक है। तो चलते हैं, शुरू करते हैं हमारा टॉपिक आधुनिक भारत का इतिहास, मॉडर्न हिस्ट्री जिसे कहते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले है प्राचीन भारत का इतिहास, फिर मध्य भारत का इतिहास, फिर आधुनिक भारत का इतिहास। तो प्राचीन और मध्य से बहुत कम क्वेश्चन आते हैं, वही वेद से आ जाते हैं, आग की खोज, पहिए की खोज, इसी से बस ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, ज़्यादा उससे क्वेश्चन नहीं आते हैं। मध्य से अकबर, हुमायूं के बारे में एक दो क्वेश्चन आ जाते हैं। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आधुनिक भारत से आते हैं। प्लासी का युद्ध कब हुआ, बक्सर का युद्ध कब हुआ, डच कब आए, और उसके बाद लाल बाल पाल, बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, इनसे बहुत क्वेश्चन पूछता है। फिर उसके बाद अट्ठारह सत्तावन की क्रांति पूछता है आपसे, जो कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण आपके लिए आधुनिक भारत की क्लास आपकी होगी, जो कि डेली आपको इसे क्लासेस उपलब्ध होंगी। तो शुरू करते हैं अपना, देखते हैं फिर। आपको पता है यूरोपीय कंपनियों का भारत में आगमन, ठीक है। तो सबसे पहले पुर्तगाली भारत आए थे। आपको पता होगा कि सबसे पहले भारत कौन आया था, पुर्तगाली आए थे। उसके बाद कोलंबस जो है ढूंढ रहा था भारत आने का रास्ता समुद्री मार्ग से, लेकिन उसको नहीं मिला, तो उसने अमेरिका खोज कर डाली, ठीक है। तो ये सब आज देखेंगे हम लोग। तो सबसे पहले क्या है, पुर्तगालियों और स्पेन वासियों ने भौगोलिक खोजों का युग का आरंभ किया था, ठीक है। जो इस पुर्तगाली और स्पेन वासी थे, इन्होंने भौगोलिक खोजों का आरंभ इन्होंने ही किया था, ठीक है, स्टार्ट इन्हीं से होता है। फिर उसके बाद पुर्तगाल के राजकुमार थे हेनरी द नेविगेटर. पुर्तगाल के राजकुमार कौन थे, हेनरी द नेविगेटर से अभियानों को जोर मिला। जो पुर्त, जो पुर्तगाल के राजकुमार थे उनसे जो हमारा भौगोलिक खोजों का युग है इनसे और उनको बल मिला किससे? हेनरी द नेविगेटर से, ठीक है। उसके बाद पुर्तगाल के नाविक, पुर्तगाल का एक नाविक था, क्या नाम था उसका? बार्थोलोम्यो डियाज, ठीक है। बार्थोलोम्यो डियाज ने अठारह में अठारह सौ सैंतालीस में उत्तर मासा अंतरीप की खोज की। जो पुर्तगाल का नाविक था बार्थोलोम्यो डियाज, उसने उत्तर माता अंतरीप की खोज की। उसके बाद तूफानी, जो उत्तर मासा अंतरीप है उसे तूफानी अंतरीप भी कहा जाता है। जो हमारा ये उत्तर मासा द्वीप है जिसने इसकी खोज की थी उसे तूफानी अंतरीप भी कहा जाता है। क्वेश्चन काफ़ी बार पूछता है कि तूफानी अंतरीप किसे कहते हैं, तो उत्तर मासा अंतरीप को तूफानी अंतरीप कहते हैं, ठीक है। उसके बाद चौदह सौ बानवे ईस्वी में स्पेन के निवासी, चौदह सौ बानवे ईस्वी में स्पेन का निवासी था कोलंबस, ठीक है। कोलंबस भारत की समुद्री खोज कर रहा था, समुद्री रास्ते से भारत की खोज कर रहा था। पहुंचने के लिए जैसे वो निकला तो उसने भारत को ना की खोज के अमेरिका की खोज की। तो पहुंचने का मार्ग खोजते हुए उसने अमेरिका की खोज कर दी। किसने की? कोलंबस ने की। अब ये बताइए अमेरिका की खोज कोलंबस ने क्या अमेरिका पूरा उसने देश बनाया? नहीं, सिर्फ समुद्री मार्ग जाने की उसने रास्ता खोजी, ठीक है। अमेरिका की खोज तो पहले ही हो चुकी थी। उसके बाद वास्को डिगामा पुर्तगाली जो थे, वास्को डिगामा कौन थे? पुर्तगाली थे, ठीक है। क्वेश्चन आता है कि वास्को डिगामा कौन थे? पुर्तगाली, स्पेनिश, अंग्रेज, ये सब काफ़ी तीन चार क्वेश्चन आते हैं, तो आपको उसमें पुर्तगाल बताना है, ठीक है। तो वह उत्तर मासा जो इसने मासा से होते हुए समुद्री मार्ग से 14 मई चौदह सौ अट्ठानवे को भारत पहुंचे। भैया 14 मई चौदह सौ अट्ठानवे को वास्को वास्को डिगामा ने भारत की खोज कर दी, वो भी समुद्री मार्ग जाने की, ना कि भारत की खोज की उसने, उसने समुद्री मार्ग जाने की भारत की खोज की, ठीक है। उसके बाद अब हम देखेंगे पुर्तगाल देखेंगे, फिर डच देखेंगे, फिर अंग्रेज देखेंगे, फिर स्पेन देखेंगे, इस तरह हम लोग क्रम से पूरा आगे बढ़ेंगे। तो सबसे पहला हमारा टॉपिक है इस पुर्तगाल। पुर्तगाल के बारे में पूरा जानेंगे कि सबसे पहले इसने अपनी फैक्ट्री कहाँ स्थापित की और अपनी कंपनियों को इसने कहाँ से चलाना शुरू किया और उसने अपना मुख्यालय क्या बनाया, ठीक है। तो देखेंगे पुर्तगाल, यूरोपियन देशों से सर्वप्रथम कौन आया? आपके लिए क्वेश्चन है, जो यूरोपियन देश थे उनसे सर्वप्रथम कौन आया, आप बता सकते हैं कि कौन आया है? तो सबसे पहले वो आए थे इसमें पुर्तगाली। पुर्तगाली सबसे पहले यूरोपियन देश से भारत आए थे, ठीक है। उसके बाद वास्को डिगामा जो है पुर्तगाल के शासक के रूप में भारत आया। जो वास्को डिगामा था वह पुर्तगाल से शासक के रूप में भारत आया और उसने समुद्री मार्ग की खोज की। समुद्री मार्ग की खोज भारत के लिए किसका श्रेय दिया जाएगा? वास्को डिगामा को दिया जाएगा, ठीक है। पुर्तगाल के शासक के रूप में आया। उसने अब्दुल मजीद की सहायता से, उसने अब्दुल मजीद एक आदमी था, उसकी सहायता से कालीकट के प्रसिद्ध बंदरगाह, कालीकट का प्रसिद्ध बंदरगाह कौन सा है? कप्पक डाबू था। कालीकट का प्रसिद्ध बंदरगाह कप्पक डाबू पर उसने अपना बेड़ा उतारा, उसने अपना जखीरा उतारा, उसने अपना जहाज रोका, ठीक है। कौन सा डाबू? कप्पक डाबू, ठीक है। तब उसी समय कालीकट के हिंदू राजा थे, कालीकट के हिंदू राजा थे, उन्होंने उसका काफ़ी अच्छे से स्वागत किया और उन्हें मसाले और जड़ी बूटियाँ ले जाने की अनुमति दे दी। वास्को डी गामा जब उतरा तो कालीकट के जो राजा थे वो वास्को डी गामा से मिले, उन्होंने उसका खूब स्वागत किया। तो ऐसा कहा जाता है कि वास्को डी गामा जो था उसने अरब सागर से एक नाव पकड़ के ज़बरदस्ती इनको, जो कट कालीकट के राजा हिंदू राजा थे, इनको उसने भेंट की थी, ठीक है। तभी उन्होंने इसे मसाले और जड़ी बूटियाँ ले जाने की अनुमति दे दी, ठीक है। उसके बाद फिर वास्को डी गामा भारत से काली मिर्च लेकर अपने हेक्टर, एक क्वेश्चन आता है कि जो वास्को डी गामा था भारत कौन से जहाज़ से आया था, तो हेक्टर जहाज़ से आया था, ठीक है। हेक्टर नामक जहाज़ से वह अपने भारत आया था, ठीक है। तो वह भारत से काली मिर्च और मसाले लेकर पुर्तगाल की ओर वापस चला गया, ठीक है। तो जब उसने माल यह बेचा तो उससे साठ गुना फायदा हुआ। जो आने जाने का उसे कर व्यय छोड़ के जो आने जाने का खर्चा था उसको निकाल के पूरा सब खर्च करके उसका उसमें साठ गुना उसको लाभ हुआ, ठीक है। फिर उसके बाद पेड्रो अल्बरेज क्रेबाल, उसके बाद पेड्रो अल्बरेज क्रेबाल ज़्यादा महत्वपूर्ण है, लेकिन आप जानेंगे कि सब पुर्तगाल से दोबारा दूसरा आदमी कौन भारत आया था, तो यही था पेड्रो अल्बरेज क्रेबाल। पंद्रह सौ भारत पहुंचने वाला दूसरा पुर्तगाली था। कौन था? पेड्रो अल्बरेज। क्वेश्चन पूछ देगा, भारत पहुंचना दूसरा पुर्तगाली और पहला पुर्तगाली। पहला तो आपको पता है वास्को डी गामा, दूसरा पेड्रो अल्बरेज ये था आपका, ठीक है। उसके बाद 1503 में पुर्तगालियों ने कोचीन में अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित की। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कई बार इस क्वेश्चन पूछता है कि पुर्तगालियों ने सबसे पहली फैक्ट्री कहाँ पे स्थापित की, तो कहाँ पे की? 1503 में कोचीन में की, ठीक है। और दूसरी फैक्ट्री 1505 में उसने कन्नूर में दूसरी फैक्ट्री लगाई, ये भी आप याद रखेंगे, दूसरी फैक्ट्री 1505 में उन्होंने लगाई, ठीक है। अब उसके बाद पुर्तगाल से वायसराय आते हैं, ठीक है। अब धीरे धीरे पुर्तगाल से वायसराय आएंगे, अपना नियंत्रण स्थापित करेंगे। धीरे धीरे फिर सभी अंग्रेज आके, डच आके और पुर्तगाली, स्पेनी सब आके भारत पे कब्जा कर लेंगे। इसी तरह भारत को लूटते रहेंगे, ठीक है। तो उसके बाद फ्रांसिस्को डी अल्मीडा, आपने बहुत नाम सुना होगा, बहुत फेमस नाम है फ्रांसिस्को डी अल्मीडा। 1505 से 1509, इसका कार्यकाल कितना है? 1505 से 1509। तो यह फ्रांसिस्को डी अल्मीडा प्रथम पुर्तगाली वायसराय बनकर भारत आया था। जो यह था, यह सबसे पहला पुर्तगाली वायसराय था जो भारत आया था। क्वेश्चन पूछ सकता है, सबसे पहला वायसराय जो भारत आया था पुर्तगाल की तरफ से, तो फ्रांसिस्को डी अल्मीडा था, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि आपको इतने फैक्ट अच्छे से कवर हो गए होंगे, ठीक है। उसके बाद अब हम इस साइड का देख लेते हैं, जो एक दो फैक्ट है इसमें। तो जब ये अल्मीडा, फ्रांसिस्को अल्मीडा भारत आया तो इसकी एक व्यापारिक नीति थी, एकदम शांति की इसकी नीति थी। क्या थी इसकी नीति? थी ब्लू वाटर पॉलिसी, जिसे हम लोग शांत जल की नीति के नाम से जानते हैं, ठीक है।
तो क्वेश्चन बहुत बार पूछता है। अब ये बोलेंगे कि इतने सारे क्वेश्चन कैसे पूछता है, क्योंकि मैंने खुद चेक किए हैं rrb ntpc, UP police और बाकी सारे जितने वनडे एग्जाम हैं, मेरे पास प्रीवियस ईयर उनकी बुक रखी है, तो मैं देखता रहता हूँ कि उसमें जीके के उसने कौन कौन से हिस्ट्री से क्वेश्चन पूछे हैं। तो यही सब क्वेश्चन पूछता है। ये तो है नहीं कि एक ही क्वेश्चन हर सेट में वो देगा, अलग अलग उसी टाइप से अलग अलग पूछेगा। तो उसने पूछा था ब्लू वाटर पॉलिसी, ना कि उसने पूछ के उसने पूछा था शांत जल की नीति किस मतलब इसके मतलब जनक कौन थे, तो फ्रांसिस्को डी अल्मीडा थे, ठीक है। इसकी ये शांत जल की नीति के नाम से जानी जाती थी, ठीक है। तो याद रखेंगे ब्लू वाटर पॉलिसी, उसके बाद शांत जल की नीति, ठीक है। उसके बाद इसका कार्यकाल हुआ खत्म, ठीक है। अब अल्फांसो डी अल्बुकर्क, ठीक है, ये 1509 से 1515 तक इनका कार्यकाल था। पहला वायसराय ये बनकर आया, दूसरा वायसराय ये आपका है, ठीक है। अल्मीडा के पश्चात यह वायसराय दूसरा बना, ठीक है। अल्मीडा के पश्चात यह दूसरा वायसराय बना। इसने कोचीन को पुर्तगालियों का मुख्यालय बनाया। सबसे महत्वपूर्ण है, कोचीन को पुर्तगालियों का मुख्यालय किसने बनाया है? ये बनाया है अल्फांसो डी अल्बुकर्क ने, ठीक है। उसके बाद अल्बुकर्क को भारत में पुर्तगाली सत्ता का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। जो ये भैया जी हैं, इनको भारत में पुर्तगाली सत्ता का वास्तविक जनक या वास्तविक संस्थापक कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद देखेंगे 1510 ईस्वी में अल्बुकर्क ने बीजापुर के आदिल शाही यूसुफ सुल्तान से गोवा जीत लिया। भैया बहुत डेंजर, बहुत खतरनाक था अल्बुकर्क। इसने बीजापुर के आदिल शाही यूसुफ सुल्तान से भैया गोवा इसने जीत लिया, ठीक है। उसके बाद देखते हैं 1511 ईस्वी में इसने मलक्का मंडी पर नियंत्रण स्थापित किया। मलक्का मंडी जो कि दक्षिण पूर्वी एशिया की बहुत बड़ी मंडी थी, बहुत महत्वपूर्ण मंडी थी, इसने अल्बुकर्क ने इसमें 1511 ईस्वी में इसने अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया, ठीक है। फिर 1515 ईस्वी में फारस की खाड़ी में होर्मुज पर अपना नियंत्रण स्थापित किया। पहले 1511 में मलक्का मंडी पर, उसके बाद 1515 में फारस की खाड़ी में एक होर्मुज जगह थी, उस पर अपना नियंत्रण स्थापित किया, ठीक है। उसके बाद स्थायी पुर्तगाली आबादी, अब ये इसके आगे मैंने कोई फैक्ट नहीं लिखा है, मैं आपको समझा देता हूँ, दो लाइन का एक है ये। स्थायी पुर्तगाली आबादी क्या थी, ये जो हमारा अल्बुकर्क है ना, ये बोल रहा था पुर्तगालियों से स्थायी पुर्तगाली आबादी बसाने के लिए जो भारतीय स्त्रियां हैं उनसे शादी करो और यहाँ पे अपनी पुर्तगाली की स्थायी आबादियाँ बसाओ। तो सिर्फ इतनी बात है, जैसे पूछेगा स्थायी पुर्तगाली आबादी, तो बस यही बात है कि अल्बुकर्क ने कहा था पुर्तगालियों से कि स्त्रियों से विवाह करके आप भारत में ही बस जाओ, ठीक है, बस इतना था इसमें। उसके बाद 1515 में गोवा में प्रथम चर्च का निर्माण किया, ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। प्रथम चर्च का निर्माण किया, उसका नाम क्या रखा, सेंट जेवियर चर्च। किसने निर्माण किया था, अल्बुकर्क ने निर्माण किया था। उसका नाम क्या रखा, सेंट जेवियर चर्च, ठीक है। 1515 ईस्वी में कहाँ पे निर्माण किया, गोवा में निर्माण किया, ठीक है। उम्मीद करता हूँ इतना आप समझोगे।
ठीक है। उसके बाद सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाया। किसने प्रतिबंध लगाया? अल्बुकर्क ने सबसे पहले सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाया, ठीक है, सती प्रथा पर प्रतिबंध, ठीक है। उसके बाद 1515 ईस्वी में उसकी मृत्यु के पश्चात भारत की सबसे प्रबल जल शक्ति बन चुके थे। उस 1515 ईस्वी में उसकी जब मृत्यु हुई तो भारत की सबसे बड़ी प्रबल जल शक्ति कौन बन चुके थे? पुर्तगाली बन चुके थे। इसने इतना पुर्तगालियों के लिए किया, बड़ी प्रबल जल शक्ति भारत में पुर्तगाली बन चुके थे, ठीक है। अब उसके बाद आएगा नूनो डी कुन्हा पंद्रह सौ उनतीस से पंद्रह सौ अड़तीस तक, ये मैं आपको कल बताऊंगा, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा बड़ी क्लास मैं नहीं लेना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि छोटी छोटी क्लास हो, आपको अच्छे से समझ में आए और आप अच्छे से इसको देख सकें। अगर आपको थोड़ा बहुत समझ में इसमें ना आया हो तो आप इसे दोबारा देखेंगे तो मैं ऐसी आशा करता हूँ कि आपका जो पूरा टॉपिक है अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। एकदम मैंने शुरू से आधुनिक भारत का इतिहास लिया है। अगर आपके पास कोई बुक हो तो आप उससे देखेंगे। मैंने ऐसा कोई टॉपिक, ऐसा कोई भी फैक्ट नहीं छोड़ा है कि जो कि आपकी बुक से ये बाहर हो, ठीक है। एकदम उसी की तरह कॉन्सेप्ट वाइज पूरा है, ठीक है। तो आप अच्छे से पढ़ेंगे, आप अपनी मेहनत को और अच्छे से और ज़ोर से करेंगे, ठीक है, और अपना ख्याल रखेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें। जय हिंद।